राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी ट्रेडर्स का हमारे इस YouTube channel green market official पर। दोस्तों यहाँ पे हम लोग डेली analysis करते हैं और देखते हैं कि मार्केट में आने वाले दिन में क्या होने वाला है, उसको हम लोग जानते हैं। तो परसों जो मार्केट रहा था उसका हम लोगों ने बहुत अच्छे से analysis किया था। मैंने अपने Telegram चैनल पे आपको बताया भी था कि क्या होने वाला है और हम लोगों ने पेपर ट्रेड के लिए प्रैक्टिस भी करा था। ठीक है, हमारा Telegram चैनल आपको नहीं पता है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं यहाँ पे Green Market Official को। ठीक है। <clears throat> तो देखिए, सबसे पहले जैसे कि हम लोग जान रहे हैं भाई कि हम लोग सबसे पहले निफ्टी को, निफ्टी फिफ्टी को analysis करते हैं, लेकिन निफ्टी फिफ्टी को analysis करने से पहले भाई देखिए, हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि जो मार्केट में निफ्टी फिफ्टी है, जिसमें पचास कंपनियां काम करती हैं, उसमें सबसे बड़ी हिस्सेदारी है जैसे हमारी रिलायंस का है। तो रिलायंस का जो मोमेंट होता है मार्केट में, उसी हिसाब से निफ्टी फिफ्टी पर भी उसका असर दिखता है। ठीक है, तो सबसे पहले इसलिए हम लोग रिलायंस को ही analysis कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आ, कुछ दिनों पहले यानी कि आ, कुछ दिन पहले हमारे इस स्टॉक में शोल्डर हेड शोल्डर का ये पैटर्न बना है और मार्केट वापस आके इस जोन को रिटेस्ट कर चुकी है। तो हमारा टारगेट अभी इसमें है जो रिलायंस में सो अट्ठाईस सौ अट्ठाईस रुपये तक का है। ठीक है, तो हाई चांस है कि आने वाले दिनों में ये एक दिन का टाइम फ्रेम पे इसको मैंने analysis किया है भाई। ठीक है, रिलायंस का जिस जिसको इसको थोड़ा सा अगर कंफ्यूजन हो तो प्लीज़ आप एक मिनट के टाइम फ्रेम में जाके ये वाली पैटर्न देख लेना, आपको ये पता चल जाएगा। ठीक है, तो ये रिटेस्ट कर चुकी है, आप देख सकते हो, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि रिटेस्ट करने के बाद मार्केट ऊपर भागती है। ठीक है, तो ये मार्केट रिटेस्ट कर चुकी है और ये जैसे इस लेवल को क्रॉस करेगी, मतलब ये लेवल लगभग समझ लीजिए कि छब्बीस सौ छत्तीस के आसपास को जैसे ही ये कवर करके ऊपर निकलेगी तो ये हमारे लिए और भी क्लियर रास्ता बन जाएगा हमारे टारगेट की ओर। तो फिलहाल तो ये बात है भाई कि अभी पच्चीस सौ इक्यासी के आसपास मार्केट को जाना ही है, तो क्योंकि ये थोड़ा सा एक रिटेस्ट लेवल हो सकता है, इसको भी थोड़ा सा ये तोड़ के बाहर निकलेगा तो और क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो ये पैटर्न बनाया भाई तो इसको ये फुलफिल करेगा। ठीक है, क्योंकि ये बहुत स्ट्रांग और बहुत ही मतलब कि आ, बोल सकते हो एक्टिव पैटर्न है। जब भी ऐसा बनता है तो इसको ये फुलफिल करता है, अपना टारगेट भी अचीव करता है। तो रिलायंस के मैटर में देखोगे तो मार्केट को ऊपर जाने के हाई चांस है। ठीक है, इसीलिए हम लोग निफ्टी फिफ्टी में अगर हम लोग देखते हैं तो भाई निफ्टी फिफ्टी में भी मार्केट ऊपर जा सकती है। तो अगर आप देखोगे तो हमारे हमने जो मार्क करा है इसमें, ठीक है, जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट एंड लेवल जो है, ठीक है, तो मैंने रेजिस्टेंस लेवल दिया है उन्नीस हज़ार दो सौ सैंतीस रुपये का। ठीक है, और उससे भी ऊपर जो स्ट्रॉन्ग वाला रेजिस्टेंस है वो उन्नीस हज़ार दो सौ अंठानवे यानी कि तीन सौ के आसपास का है, और उसके सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वाला जो उन्नीस हज़ार चार सौ के आसपास का है। उसी तरह से अगर लाइट सपोर्ट का बात करेंगे, जिसको मार्केट शायद तोड़ भी सकती है, तो उन्नीस हज़ार एक सौ उनसठ यानी कि साठ का है, उसके बाद है उन्नीस हज़ार एक सौ चार और उसके बाद है उन्नीस हज़ार का लेवल। ठीक है, तो मैंने जो हम लोग जब इसमें लाइट रेजिस्टेंस और लाइट सपोर्ट लिखते हैं, इसका मतलब ये होता है भाई कि जब मार्केट इसके नीचे निकलती है तो ये एक कंफर्मेशन दे देती है कि मार्केट अब डाउन ट्रेंड में जाएगी, अगर ये नीचे आती है तो। मतलब कि यहाँ पे अब समझो इस बात को, ठीक है। देखिए जैसे मार्केट जो है भाई इस यहाँ पे आ गई मान के चलो, ठीक है, मैं बताता हूँ। जैसे मार्केट यहाँ से तोड़ के नीचे आ गई इधर और इसको वापस जाके रिटेस्ट करती है तो ये कंफर्म करती है कि मार्केट नीचे ही जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आप इसका एक डाउन ट्रेंड को समझ जाओगे कि ये मार्केट क्या अपना दिखाने वाला है रंग। इसी तरह से अगर मार्केट अभी, ठीक है, अगर इस लेवल को तोड़ के और इधर निकलती है तो ये हाई चांस है कि इसको रिटेस्ट करके ऊपर जाने का कोशिश करेगा। और इस लेवल को भी अगर ये तोड़ देती है तो इसको तोड़ के और ऊपर ये 19,400 के लेवल को छुएगी, ठीक है। तो ये बात आपको समझनी होगी भाई, थोड़ा सा एनालिसिस का यही एक यही एक तरीका जो हमको समझ में आता है बेस्ट है। आप पहले स्टॉक को स्टडी करो क्योंकि स्टॉक में क्या होने वाला है, अब उससे आपको साफ-साफ रास्ता बन जाता है इधर के लिए भी, ठीक है। तो कोई कंफ्यूजन नहीं है यहाँ पे मुझे लगता है जहाँ तक, ठीक है। क्योंकि अब भाई समझो ना कि बाप तो बाप होता है, अगर निफ्टी फिफ्टी का बाप अगर रिलायंस है तो रिलायंस इधर मुड़ेगा उधर तो ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा ना मार्केट पे। तो इस बात को इसीलिए हम लोग ज़्यादा वैल्यू देते हैं कि रिलायंस जिधर काम करेगा भाई उधर निफ्टी फिफ्टी भी काम करने के हाई चांस होते हैं, ठीक है। तो अभी तो फिलहाल ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है, लेकिन चूंकि हम लोग देख रहे हैं मार्केट काफ़ी दिन से हाई एंड हाई बना रहा है, ठीक है। तो आ, हम लोग जानते हो भाई, हम लोग जो मेरी आर एस I theory पढ़े हैं उनको मैं उनको बता देता हूँ, या वो जानते भी होंगे कि हम लोग आर एस I के थ्रू भी हम लोग मार्केट को एनालिसिस करते हैं, ठीक है। तो उसके परिदृश्य से भी देख लेते हैं अभी। ओके दोस्तों, देखिए समझिए यहाँ पे जो आर एस I के बारे में हम लोग पढ़ते हैं हर बार, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखोगे ना भाई, तो आर एस I तो बोल रही है कि मार्केट हल्की फुल्की नीचे आ सकती है, ठीक है। क्योंकि आप यहाँ पे देखो जो ये मार्केट अभी ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, मार्केट तो ऊपर जा रही है, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे ना तो आर एस I में डाउन ट्रेंड बना रहा है भाई, ठीक है। जबकि आपका, अच्छा इसका कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो, इसका कलर मैं कर देता हूँ यहाँ पे वाइट तो चलेगा नहीं, ब्लैक ही कर देता हूँ। तो यहाँ पे आर एस I के मीडियम से देखोगे तो मार्केट डाउन ट्रेंड बना रही है, ठीक है। अब देखो मार्केट यहाँ पे जब हाई बनाई थी तो यहाँ पे थी लगभग 18,980 के आसपास, और अभी इसका जो हाई है भाई देख रहे हो यहाँ पे 75 है आर एस I, और यहाँ पे ये हाई बना रही है, सॉरी यार, ये यहाँ पे हाई बना रही देख रहे हो आप, यहाँ पे हाई बना रही है। तो आप समझ सकते हो कि मार्केट इधर डाउन ट्रेंड दिखा रहा है, लेकिन इधर मार्केट अप ट्रेंड दिखा रहा है, तो ये अपोजिट है, ठीक है। तो हो सकता है कि ये एक फेक ब्रेकआउट है, तो मार्केट संभवतः हमको जहाँ तक लग रहा है, अगर मैं अपनी बात अगर आपको बताऊं, मुझे जहाँ तक समझ में आ रहा है कि अगर मार्केट ये नीचे गिरना शुरू करती है तो ये मार्केट हर हाल में, ठीक है, 19,075 यानी कि 19,050 के आसपास के लेवल को एकदम हर हाल में टच करेगी। तो अगर कल मार्केट इधर गिरना शुरू होती है तो आप इस लेवल तक के लिए रेडी रहना, ये 1950 नहीं उन्नीस उन्नीस हज़ार पचास के लेवल को टच कर जाएगी।
उसके बाद ही मार्केट वापस मुड़ सकती है, ठीक है। और इसके अलावा बात करें कि अगर मार्केट ऊपर निकलती भाई तो ये लेवल में सपोर्ट बनाने के बाद मार्केट ऊपर जाएगी, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा कि ब्रेकआउट मिलने के बाद ही अब मार्केट में घुसेगा, क्योंकि देखो अभी हाई एंड हाई बना रही है मार्केट, तो कुछ भी कहना एकदम संभव नहीं है कि मार्केट कितना ऊपर जाएगी अभी। लेकिन मेरा हमको जहाँ तक लग रहा है उन्नीस हज़ार चार सौ के लेवल को टच कर सकती है मार्केट अगर ऊपर निकलती है तो, ठीक है। क्योंकि भाई यहाँ पे आप देख सकते हो कि रिलायंस में तो अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग देने वाली है मार्केट, क्योंकि ये ऊपर भागने के इसके हाई चांस है यहाँ पे रिलायंस के थ्रू। तो निफ्टी भी ऊपर जाएगी तो उन्नीस हज़ार चार सौ के लेवल फिलहाल तो छू जाएगी एक दो दिन के अंदर अगर ऊपर निकलती है तो, ठीक है। नहीं तो अगर नीचे आएगी भाई तो इस लेवल को टच करने देना, उसके बाद मार्केट वापस भागेगी तो तब तो एकदम कंफर्म ही हो जाना भाई, तब तो कुछ सोचना ही नहीं है। हर हाल में फिर एकदम कॉल एंड कॉल ले, लेते जाओ, कॉल साइड लेते जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर मार्केट नीचे आती है तो आपके लिए एक बेहतर विकल्प साबित होता है कि मार्केट ऊपर जाएगी, लेकिन अगर ऊपर ही जाती है अभी फ़िलहाल तो आपको थोड़ा सा सोचना है। तो सोचना क्या है भाई, मैंने जो पाई थ्योरी पढ़ाया है, ठीक है, पंद्रह मिनट के कैंडल मार्क कर लेना, पाई बना लेना और इम्पोर्टेंट सपोर्ट जो उसका उस कैंडल के मैपिंग कर लेना, ठीक है। जिन्होंने पाई थ्योरी वाली वीडियो नहीं देखी वो देख लेना जाके वीडियो, आपको समझ में आ जाएगी, क्योंकि मैं बार बार एक ही चीज़ नहीं बता सकता भाई, टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है हमारा, ठीक है। तो उसके थ्रू आप आराम से ट्रेड करो, कोई दिक्कत नहीं होगा हमको जहाँ तक समझ में आता है, ठीक है। बाकी सब तो आप लोग जानते हो, बस ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड लेवल जो है भाई अपने ग्राफ पे भी मार्क करना आप लोग सीखो, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड लेवल ही मार्क करना नहीं जानते हो, रेजिस्टेंस लेवल मार्क करना नहीं जानते हो, तो फिर आपका Trading का करियर कभी भी बढ़िया नहीं होने वाला है। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को मार्क करना सीखो, ठीक है। ये आपके लिए बहुत बेहतर है, क्योंकि देखो अभी अभी आप क्या बोलोगे बताओ, इधर देखो, चलो मैं मार्केट को थोड़ा छोटा कर देता हूँ। <clears throat> आप इधर रहते तो आप इधर बोलते भाई यहाँ से मार्केट घूमी है तो ये हमारे एक रेजिस्टेंस लेवल है, तो यहाँ से आप मार्केट में रेजिस्टेंस लेवल पे लगाते पैसा और यहाँ पे मार्केट आपका पुट साइड के लिए बन जाता, वेरी गुड। लेकिन भाई यहाँ पे मार्केट तो ऊपर एंड ऊपर निकल रही है, तो कौन सा रेजिस्टेंस आप ढूंढोगे? तो वो रेजिस्टेंस ढूँढने के लिए हम लोग क्या करते हैं भाई, ऑप्शन चेन पे जाते हैं और ऑप्शन चेन पे हम लोग देखते हैं कि ऊपर की ओर मार्केट में सबसे ज़्यादा लोग कहाँ बैठे हुए हैं, तो आप देख सकते हैं उन्नीस हज़ार चार सौ के लेवल पे बैठे हुए हैं, तो ये एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। उसके बाद उसके नीचे आओगे तो उन्नीस हज़ार तीन सौ के लेवल पे ज़्यादा लोग बैठे हुए हैं, इसलिए ये भी हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि निफ्टी का जो मूवमेंट होता है ज़्यादा से ज़्यादा सौ से दो सौ पॉइंट का होता है, इसलिए हम लोग एक मार्जिन लेके चलते हैं भाई कि सौ सौ दो सौ के पॉइंट में कहाँ कहाँ मार्केट फंस सकती है, कहाँ कहाँ मार्केट रुक सकती है, ठीक है। तो दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं बैंक निफ्टी की, और बैंक निफ्टी की बात करने से पहले हम लोग जानते हैं कि बैंक निफ्टी का जो इम्पोर्टेंट जो बढ़िया वाला जो कंपनी जो बैंक निफ्टी को ज़्यादा क्वांटिटी में ट्रेड्स लेते हैं जिसमें लोग या ज़्यादा उसका परसेंटेज है, तो उसमें से दो कंपनियाँ आती हैं। पहली आती है आई सी आई सी आई और दूसरी आती है भाई H D F C bank, ठीक है। अब आप दोनों में देखोगे भाई तो H D F C bank में आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे डब्लू पैटर्न बना हुआ है। तो डब्लू पैटर्न जब भी बनता है भाई तो मार्केट ऊपर जाता है। ये हमारा टारगेट इसमें H D F C bank में अठारह हज़ार सॉरी अठारह सौ तिरपन यानी कि अठारह सौ पचास के आसपास का है, ठीक है। ये इसमें क्लियर हो रहा है कि इसमें ये मार्केट ऊपर जा सकती है, शायद एक आध दिन के लिए मार्केट इसमें फंसे लेकिन ऊपर जाएगी, ठीक है। सेम टू सेम अब जब आईसीआईसीआई बैंक में आते हो तो यहाँ पे आप देखोगे तो मार्केट यहाँ पे रिटेस्ट लेवल पे है भाई, ठीक है। ये जो रेजिस्टेंस लेवल है इसको मार्केट को तोड़ के इसको ऊपर निकलती है, तो ये कंफर्म है कि मार्केट को ऊपर की ओर अच्छी खासी ले जाएगी। और दूसरी बात आप यहाँ पे ध्यान दोगे भाई, यहाँ पे अगर आप ध्यान देते हो, ठीक है, तो यहाँ पे देखो आप, ये एक ट्रायंगल पैटर्न बना रही इधर, ठीक है। और जब भी ये ट्रायंगल पैटर्न बनती है तो ये मार्केट इधर की ओर निकलती है, ठीक है। ये आप पैटर्न जब पढ़ोगे तो आप, आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक कंफर्म ट्रेड यहाँ पे मिल रहा है कि मार्केट ऊपर की ओर जाएगी। तो मेरे हिसाब से भाई एच डी एफ सी और आई सी आई दोनों के दोनों बैंक जो है, दो, दोनों के दोनों बैंक जो है सो पॉजिटिव एटीट्यूड में है, तो बैंक निफ्टी में भी अच्छी वाली मूवमेंट आ सकती है। तो मैं अच्छी वाली मूवमेंट तभी मानता हूँ भाई जब मार्केट थोड़ा सा नीचे आए और यहाँ से फिर से मार्केट सपोर्ट बना के ऊपर उठना शुरू हो जाए, ठीक है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो क्या करना है हमें, मान के चलिए कि ये वाला सपोर्ट लेवल है, ठीक है, मार्केट इसको तोड़ के नीचे आती है तो बहुत अच्छी बात है भाई, टकरा के अगर नीचे आती है तो मेरे लिए बहुत अच्छा है, मतलब इस लेवल में आ जाए बहुत अच्छा है मेरे लिए, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है यहाँ से। तो अगर मार्केट यहाँ से भागेगी तो आपको एक अच्छी वाली प्रॉफिट भी देखने के लिए मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर मार्केट ऊपर साइड के लिए निकलती है कल, क्योंकि देखिए हम लोग हमेशा जानते हैं भाई कि मंडे के दिन मार्केट हमेशा पॉजिटिव ही खुलती है, तो अभी तो मार्केट इस आसपास में सात चौवालीस हज़ार सात सौ सत्रह के आसपास है। अगर ये मार्केट सौ पॉइंट ऊपर खुल जाती है या दो सौ पॉइंट ऊपर खुल जाती है, डेढ़ सौ पॉइंट, तो ऊपर खुलने के बाद मार्केट नीचे आएगी ज़रूर, ठीक है। और जैसे ही अब हम लोग जानते हैं कि जब रेजिस्टेंस का जो लेवल है, ठीक है, अभी आप यहाँ पे देखो <clears throat> ये जो लेवल होता है भाई हमारा, जो मैंने ये रेजिस्टेंस मार्क करा है, अब मार्केट जब उसके ऊपर निकल जाती है तो ये हमारे लिए एक सपोर्ट का काम करने लगता है, ठीक है। ये बात आपको दिमाग में आप रख लो, ठीक है, जो जो नए हैं उनके लिए है कि जब भी मार्केट में हम लोग रेजिस्टेंस लेवल मार्क करते हैं और मार्केट उसके ऊपर निकल जाती है तो वो सपोर्ट का काम करने लगता है। तो अगर मार्केट इसके ऊपर निकल के खुली जाती है, नीचे आती है, तो भाई ये सपोर्ट बनेगा और यहाँ से फिर हम लोगों को एक अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग देखने के लिए मिलेगी पुट कॉल साइड के लिए, ठीक है। तो दोनों तरह के लिए आप रेडी रहिए कल के मार्केट में, क्योंकि कल मंडे है तो मंडे के दिन ना बहुत सारे जो है सो नए नए लोग एंट्री पोजीशन बनाते हैं मार्केट में, और यहाँ का जो पोजीशन है पुट कॉल का वो थोड़ा चेंज हो जाता है, ठीक है। तो उस हिसाब से अचानक से मंडे में कभी भी मार्केट में नहीं घुसना है भाई, क्योंकि मार्केट को सेट होने होने के लिए थोड़ा टाइम दीजिए, ठीक है, ताकि आपको एक बेहतरीन ट्रेड मिले, आपके पैसे वेस्ट ना हो, ठीक है। अभी देखिए नीचे तो भाई हम लोग यहाँ पे आराम से मार्क कर लिए कि ये रेजिस्टेंस लेवल है, सपोर्ट लेवल है, क्योंकि मार्केट यहाँ पे टाइम स्पेंड कर यहाँ से मार्केट ऊपर निकला है। फिर यहाँ पे मार्केट फंसी थी तो यहाँ में, यहाँ पे मैं, यहाँ भी मैंने एक सपोर्ट बना दिया, ठीक है। लेकिन ऊपर में रेजिस्टेंस किस आधार पे बनाया है, तो ऊपर का रेजिस्टेंस बनाने, बनाने के लिए कुछ नहीं करना होता भाई, आपको बस छोटा सा आपको ऑप्शन चेन खोल लेना है और यहाँ पे बैंक निफ्टी के चार्ट पे जाना है और बैंक निफ्टी के चार्ट पे जाके देखना है भाई कि ऊपर की ओर, मतलब कि देखिए मार्केट किधर जाना है, अभी मार्केट को जाना है भाई ऊपर की ओर, मतलब कि चवालीस हज़ार सात सौ, चवालीस हज़ार से ऊपर पैंतालीस हज़ार जानी है। तो आपको इधर देखो मार्केट सात सौ के आसपास है, आप इधर देखने कि कहाँ पे मार्केट में भयानक वाले जो है सो मार्केट को गिराने के लिए बैठे हुए हैं, यानी कि कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं। कॉल राइटर्स क्या करते हैं भाई, मार्केट को गिराते हैं, ठीक है। जो नए हैं वो बात, ये बात याद रख लीजिएगा, कॉल राइटर्स मार्केट को गिराते हैं, ठीक है, ये मार्केट को गिराने का काम करते हैं। तो इधर जितने लोग ज़्यादा बैठे हुए ये मार्केट को गिराना चाहते हैं, और इधर जितने लोग बैठे हुए ये मार्केट को उठाना चाहते हैं, ठीक है। तो इससे ही मार्केट को एनालिसिस किया जाता है और इससे आपको एनालिसिस करने के लिए सीखना है ऑप्शन चेन के थ्रू ही, तो चूँकि ये आपको बहुत बढ़िया एक मतलब कि समझ लीजिए हेल्प करता है मार्केट को एनालिसिस करने में। तो ऑप्शन चेन की मदद से आप मार्केट को एनालाइज कर सकते हो कि मार्केट में कल क्या होने वाला है। ये हल्की फुल्की आपको एक बेहतरीन मतलब कि हल्की फुल्की एक जानकारी दे देती है, क्योंकि भाई देखिए जैसे मार्केट खुलता है ना तो इधर का जो डेटा होता है भाई, इधर का जो डाटा होता है ये चेंज होने लगता है, क्योंकि लोग अपने पोजीशन चेंज करते हैं, ठीक है। तो इधर डेटा घट भी सकता है और इधर डाटा बढ़ भी सकता है, ठीक है। इसीलिए जब मार्केट में घुसोगे तो पहले इसको भी देख लेना, फिर आई भी देख लेना मार्केट का कि उसमें क्या वैल्यू है, इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी चल रही है भाई। प्लस की एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है जो मार्केट को थोड़ा सा मतलब कि जानकारी देता है कि मार्केट का ट्रेंड किस साइड जाने वाला है, ठीक है। और उसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई, <clears throat> उसको हम लोग बोलते हैं भाई यहाँ पे आ, इंडिया विक्स, ठीक है। तो इंडिया विक्स का चार्ट भी आप खोल के देख लेना कि इंडिया विक्स क्या बोलना चाहती है यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे इंडिया विक्स लिख के देखता हूँ मैं, तो यहाँ पे इंडिया विक्स की चार्ट आप देख लो, ठीक है। इंडिया विक्स की क्या हालत है इधर देखिए। जब Trading करते हो ना तो एक इंडिया विक्स की चार्ट खुली होनी चाहिए आपके लैपटॉप पे, ठीक है, क्योंकि ये मार्केट का ट्रेंड को कंफर्म करता है, ठीक है। ये बात आप लोग थोड़ा सा दिमाग में रख लीजिए। अब कैसे कंफर्म करता है उस बात को समझिए।
जब इंडिया विक्स का जो मार्केट होता है भाई, वो अगर 10 से 12 के या 13 के आसपास चल रही होती है तो मार्केट नॉर्मल है कि मार्केट नॉर्मल अभी चल रही है, ओवरबोट नहीं हुई है। लेकिन जब 15-16 चल जाती है भाई इधर तो थोड़ा दिक्कत है, ठीक है। तो इंडिया विक्स के हिसाब से आप देख सकते हो मार्केट जब नीचे आती है, ठीक है, इंडिया विक्स के हिसाब से मार्केट जब नीचे आती है भाई, तो ये मार्केट मतलब हमारा जो निफ्टी और बैंक निफ्टी का मार्केट है ये ऊपर जाती है। ये बात आप अपने कॉपी में नोट कर लो या फिर कहीं पे लिख लेना, ठीक है। और जैसे ही इंडिया विक्स का चार्ट जो है ऊपर निकलती है तो हमारा मेन मार्केट जो है निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों के दोनों मार्केट नीचे गिरने लगते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे अगर इसको एनालिसिस करोगे ना पर्सनली, ठीक है, इंडिया विक्स को अगर आप पर्सनली ये करते हो तो देखिए यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन आप मान के चलो खींचते हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है, यहाँ से हम लोग ट्रेंड लाइन बनाते हैं भाई ऐसे, ठीक है, ये हमारा ट्रेंड लाइन बन गया। इसको थोड़ा ऊपर करते हैं भाई, हाँ ठीक है, कम से कम दो टॉप जो है वहाँ पे मैच करने चाहिए। एक मैंने यहाँ पे टॉप मैच कराया है इधर, ठीक है, इधर, और दो दूसरा यहाँ पे कराया है। अभी देखिए आप यहाँ पे देखोगे ना तो इधर से इसको पुश करने के लिए, पुश डाउन करने के लिए यहाँ पे तीन तीन तीनों जो है सो इधर देखिए बीस का मूविंग एवरेज है ये हमारा, ये पचास का मूविंग एवरेज है, ये दो सौ का मूविंग एवरेज है। तो तीन तीन तो है जो मार्केट को नीचे धकेलने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो इसीलिए मार्केट जो है सो अभी थोड़ा थोड़ा ऊपर उठ रहा है, लेकिन ऊपर अगर ये थोड़ा सा और जाता भी है तो यहाँ पे इसको 200 दिन का मूविंग एवरेज धकेलेगा। तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा ऊपर तो है नहीं, थोड़ा ही है, मतलब कि बीस पॉइंट पॉइंट बीस पॉइंट पॉइंट बीस है इसमें, ठीक है, इतना ही है। तो ये अगर थोड़ा सा ऊपर जाता भी है तो हल्की फुल्की, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ भाई कि मार्केट जो है सो हल्की फुल्की नीचे आती है तो बहुत अच्छा है आपके लिए, फिर ये वापस ऊपर उड़ेगी, ठीक है, तो आपके लिए बेहतर रास्ता मिल जाएगा, ठीक है। अगर कोई कन्फ्यूज़न होगा भाई तो आप मुझे comment करना, अगर समझने में कोई कन्फ्यूज़न होता है तो। बाकी भाई अगर मतलब कुछ भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। यहाँ पे देखिए मैं बहुत बड़ा ये नहीं लेके चल रहा हूँ भाई कि आप मुझे comment करोगे मैं उसका जवाब नहीं दूंगा, मुझे एटीट्यूड है वगैरह वगैरह कुछ नहीं है भाई। मैं आपके जैसा ही आपके भाई जैसा हूँ। जो भी पूछना है खुल के पूछो मेरे से Trading से संबंधित, मैं सब कुछ का जवाब दूंगा आपको और जो भी प्रॉब्लम होगा आपको क्लियर कर दूंगा। बाकी मैं एक बात और क्लियर कर देना चाहता हूँ भाई, जो भी बोलते हैं कि आ, मुझे स्टॉक एनालिसिस सिखाइए भाई, तो मैं दो दो तीन तीन स्टॉक्स हर दिन आपको एनालिसिस करके दिखा रहा हूँ कि मार्केट को कैसे एनालाइज करना है, स्टॉक्स को कैसे एनालाइज करना है। तो आप भी इसी से सीखिए, मैं अलग से वीडियो नहीं बना पाऊँगा, मैं उतना टाइम थोड़ा मैनेज नहीं कर पाता हूँ, ठीक है। वैसा होगा तो मैं एक वीडियो ले आऊँगा स्पेशली संडे को, ठीक है, जिसमें बताऊंगा कि स्टॉक को कैसे एनालाइज करना है। अब आप उस वीडियो को देख के सीखना, क्योंकि रोज़ रोज़ बताना थोड़ा मुश्किल है। जो इम्पोर्टेंट स्टॉक्स होंगे वो अगर मुझे पता चलेगा कि किस स्टॉक में वैल्यू बढ़ने वाली है तो वो मैं ग्रुप में अपने Telegram चैनल जो है मेरा ये, ठीक है, ये जो मेरा Telegram चैनल है, इसको ज्वाइन करने के लिए आप इसके आ, सर्च करिएगा Telegram पे जाके green underscore trader twenty six, तो ये आपको मिल जाएगा, आप इस पर ज्वाइन कर लेना। ये छोटी सी फैमिली भाई हमारी फैमिली जैसी है, जो भी इम्पोर्टेंट अपडेट्स होते हैं मैं इस ग्रुप में डाल देता हूँ। बाकी आप मेरे चैनल पे वीडियो देख रहे हो, यहाँ भी आपको मेरे Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा और आप यूट्यूब पे भी मेरे चैनल को Subscribe कर लेते हो तो आपको सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे ताकि आपको Trading में हेल्प मिले। बाकी भाई मैं बहुत सारे वीडियोस बनाया हूँ जो आपको Trading करियर में बहुत हेल्प करेगा। आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो, आपके लाइफ चेंजिंग वीडियो मिलेगी आपको, ठीक है, Trading के करियर में। तो प्लीज़ बने रहिए वीडियो पे और एनालिसिस शुरू से अंत तक देखिए। जो भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट मैंने बताया है और रेजिस्टेंस बताया है वो अपने ग्राफ पे मार्क कर लीजिएगा ताकि आपको Trading में कोई दिक्कत नहीं हो। बाकी दोस्तों मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.